राधे कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, शनिवार एक ऐसा दिन है जो शनिदेव का माना जाता है और शनिदेव न्याय के देवता हैं। ये बात आप भी जानते हैं, हम सब जानते हैं। तो दोस्तों, हमें फिर भी हम गलती में, बेख्याली में कुछ ना कुछ ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जो कि हमें हरगिज़ नहीं करनी चाहिए शनिवार के दिन खासकर। हमें शनिवार के दिन खासकर इन सब चीज़ों का बहुत अधिक ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। एक तो जैसे कि कहा जाता है कि नॉन वेज शनिवार के दिन नहीं खाना चाहिए, ड्रिंक्स नहीं करना चाहिए। मुझे बताइए एक बात दोस्तों, क्या बाकी दिन शनिदेव के नहीं है? क्यों केवल शनिवार ही? क्यों नहीं आप बाकी दिनों के लिए भी इन सब चीज़ों को छोड़ देते हैं? छोड़ के तो देखिए, ज़िंदगी आसान हो जाएगी। इन चीज़ों पर होने वाला खर्च अपनी फैमिली पर खर्चा कीजिए, अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई में ध्यान दीजिए। ड्रिंक करने के बाद जो भी कियोस होता है, उस कियोस से बचने के लिए उसको बंद कीजिए दोस्तों। मैं आपसे बता रही थी कि कुछ एक ऐसे कार्य हैं जो हमें शनिवार को, जैसे कि पीपल की पूजा हमें ज़रूर करनी चाहिए हर शनिवार को, और पीपल पर उड़द चढ़ा देने चाहिए। आजकल क्या होता है, जैसे ये कहा जाता है कि शनिवार को काली चीज़ का दान कीजिए, तेल का दान कीजिए, उड़द का दान कीजिए, तो लोग आजकल मुंह पर मना कर जाते हैं कि नहीं, हम नहीं लेंगे, क्योंकि सबको पता है कि ये चीज़ शनि का दान है और जो लेगा वो परेशान रहेगा, इसलिए बहुत सारे लोग मना करके चले जाते हैं। तो उसके लिए एक सबसे बढ़िया उपाय ये होता है दोस्तों कि आप तेल तो नहीं, पर जैसे उड़द हैं और भी कोई खाने पीने की चीज़ें हैं, आप गऊ को खिलाइए। आपसे यदि कोई नहीं लेना चाहता है तेल, आपसे यदि कोई काला कपड़ा का दान नहीं लेना चाहता है, तो ऐसे कीजिए, जब आप पीपल पर जल चढ़ाने जाते हैं या शाम को जब आप पीपल पर सरसों के तेल का दिया जलाने जाते हैं, उस वक्त अपने साथ वो तेल ले जाइए और वो काला कपड़ा ले जाइए और पीपल के नीचे मत रखिए, एक साइड में उन चीज़ों को रख कर आ जाइए, जिसको ज़रूरत होगी वो खुद ले जाएगा। तेल का दान कोई डायरेक्ट लेता नहीं है, तो तेल से बनी हुई चीज़ें हम दे सकते हैं।